नमस्कार आप सबका भूबत स्वाकत है मेरी साथ हैं मिस्टर आजिते कशप हम यहाँ इसलिए आएं कि हम पहले बाद तो आप सबको धन्यवाद देना चाहते हैं रॉकेटरी कर जो यह दोर रहा है यह हमार लिए बहुत ही हैपी और ज्या बोले? तो यह हमारे लिए बहुत ही मतलब गर्व और खुशी की बात है जिस तरीके से फिल्म का रेपेटिशन जिस तरीके से चार हफ़ते बाद भी थेटरों में यह चल रहा है और आज मैं बड़ा खुश हूँ और उमीद करता हूँ कि और कई तनों तक यह थेटर में रहेगी तो यह हमारे लिए मीडिया के लिए थेंक्यू कहने के लिए एक एवेंट है और दूसरी बात यह है कि आज हम एक नया एप लेकर आ रहे हैं जिसका नाम है सिनी डब और यह एक अजीब और अजीब तो नहीं कहूंगा मैं कहूंगा एक बहुत ही एक्सेप्शनल टाइप आप है क्योंकि आज कल हम देख रहे हैं कि फिल्में कई भाशाओं में रिलीज हो रही हैं और सब टाइडल्स भी कई बार देखे जाते हैं पर इस एप के साथ अगर आपके पास फोन है और येर फोन हैं तो किसी भी फिल्म को आप अपने पसंतिजा भाशा में देख पाएंगे आपको सिर्फ डाउनलोड करना है लैंगविज सिलेट करना है जो लैंगविज में फिल्म डब हुई है और आप हो सकता है कि रॉकटरी हिंदी में देखाई जा रहे हो और आप अपने माबाब के साथ आए हैं जो सिर्फ मराथी समझते हैं या गुजराती या जो भी थेटर के बहार नहीं चलेगी ये तब तक नहीं चलेगी जब तक फिल्म शुरू नहीं होती और ये आप इसको अब मनलब अलग से घर पे बैठके डालॉग नहीं सुन सकते विग ऐसी आप की जैसे ही पिच्चर शुरू होती है वो इसका AI इतना स्मार्ट है कि वो अपने आपको फिल्म के ओडियो के ट्रैक के साथ सिंग कर लेता है और आपको फॉरन वो फिल्म अपने पसंदा भाशा में आप देख पाओ तो मानलीजे जैसे मैंने पहले बताया कि मानलीजे हम आंथरा प्रदेश में आप हैं हाईदरबाद में आप ट्रिप के लिए गाए हैं तो आप के लिए तो आपको फिल्म को हिंदी में देख सकते हैं आप कुछ क्याना चाहेंगे सर् I think you covered it very well. I covered it very well, okay He's doing a good justification to the being a brand ambassador What happens is when you're watching a film, a lot of time is spent on reading the subtitles and you miss the performance. As an actor I hate that मैं चाहता हूँ कि यार, परफॉरमंस हो देखो, कि हम लोग इतना मुश्किल से काम कर रहे हैं, लेकिन लोग सिर्फ सब्टैडल देखने में मुझबूर हो जाते हैं, तो विच सिनी डब्स वो प्रॉब्लम हो जाएगा, आपको सब्टैडल पढ़ने की जुरूवत नहीं है मैंने इस एप को ट्राइ किया है, इस क्वाइट स्पेक्टैकुलर, मनलब मैं इसलिए ब्रैंड अब्स बना क्यूंकि मैं कोई भी चीज में अपना नाम जोडने से पहले बहुत रिसर्च करता हूँ, और खासकर कि अगर टेक्नोलोजी हो तो मैं और भी रिसर्च कर लेता ह तो अगर यह हम अगर अगर इन्होंने सब्सक्राइब किया होता अगर पता है मुझे किया कि नी पर अगर इन्हों किया होता तो शम्षेरा को आप यहां पैटकर इसी थेटर में तमुल में गुजराती में तेलगू में मलयालम में देख सकते हैं एक साथ, so that is the beauty of Cine Dubs, इस का introduction मैं आपको देना चाला था, आप से आपको जो भी सवाह है मैं पूछना मनलब मैं जवाब देना चाहूँगा, पूरी सच्छाई के साथ, जहां तक हो सगे Thank you brother So I think I couldn't have asked for a better brand ambassador than Mr. Madhavan, and this all struck immediately when he saw the app, you know he of course asked a lot of questions to understand it completely, but as soon as all the answers and he was satisfied, he started it, I think I am blessed, There is no other reason, I am blessed to have Mr. Madhavan as a brand ambassador How this whole journey started, you know, कि मैं देखने कि अप्रमन मुझे तर्मना इस लेंगे जवान में देखने की वर तब आप में सचे कहानी है So the inventor of this app is my co-founder, whose name is Mr. Vineet Kashyap, he is also my younger brother, so I was in Paris a few years back when Mission Impossible was released and I was there for a couple of weeks for a business trip, and in every theatre, Mission Impossible was only in French, I was a fan of that series, I did not see the movie, so I came back to India, I told my brother this problem, he is a techie, he is a software engineer, a very renowned software engineer, and his statement is you give me a problem, I will let you know the solution, I gave him a problem, he came up with a solution in the name of CineDubs यार मैं आज शोली को तमड में देखना चाहूँगा यहनु मुझे लगता है कि आपके साथ को है यह वो अलग दुमान सामझता है, आपके साथ को है यह अगर किसी एक film को देखना चाहें, अपनी मात्रवाशा प्रशा में किस देखना है? यार मैं आज शोली को तमड में देखना चाहूँगा यहनु मुझे लगता है कि आसे बहुत सारे फिल्में हैं जो आप अपने मात्रवाशा में देखोगे तो उसका मजाई कोछ और होगा और मैं चाहता हूँ कि लोग नायकन को हिंदी में देखें उसी तरह आप अपने में चाहिए तो उनको ना इंडिया में रिलीस करने के लिए साथ आठ टीचीप देना पड़ता है फिर उनको चुनना पड़ता है कि इस थेटर में ना हम कनड़ा वरिजन रिलीस करें या तमल वर्जन या हिंदी वर्जन जैसे बैंगलोर में सब भाशा ही चलती हैं तो उनको ना एक एक डीसीप में एक ही भाशा चल सकता है पर इसके साथ क्या होगा ना कि आप आपके थेटर भरे रहेंगे क्योंकि अलग अलग भाशाओ वाले लोग एक वो शो को देख सकेंगे इर्रेस्पिक्टर वाट लाइंगज देख सकेंगे तो मुझे वो टेक्नोलोजी मुझे लगा कॉंसेप्ट पाइस तो बहुर अच् के लिए तो इन्हों ने सब को छोड़ चाड़ कर सब कुछ त्याग कर बहुत अच्छी नौकरी थी सौफ्ट्वर नौकरी सब कुछ त्याग चोड़ कर ये एप के पीचे ये पढ़े हैं पिछली तीन साल से तो मुझे पूरा यकीन है कि इसको सेक्सर में बनाने में यह कि एक बोट अच्छा रीजन है जो आपके दर्शक हैं जो आपको इतना जादा फॉलो करते हैं आडेंट फैंजिन को मैं काऊंगा वो शायद और भी जादा आप देख सकते हैं अगर आपकी रॉकेटरी को इतना लोग पसंद करें कि एक एमोशनल कनेक्ट है उसके साथ तो कि मुझे लगता है यूर दा रियल ब्रैंडम बिस्टर फॉर देस थीना थैंक यू भाइसाम यह सिर्फ इंडिया में नहीं जैसे मालिजे यूएस में केंटकी में यह फिल्म तेलगू में चल रही थी तो हमारे और यह अभी हो रहा है यह मैं नहीं के आने वाला है यह कोटे गाओं में नहीं बलगी अबरॉड में भी जो भी कंट्री में जैसे इन्होंने का था अगर आप फ्रांस में जाकर मिशन इंपॉसिबल को इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो भी मुम्किन है पर यह वह जो खुबसरत बाते अबने कहीं उसके लिए बहुत-बहु करता हूं तो यह बंगाली में देखेगा तो यह हो जाता है कि अगर आपके पास जैसे मान लीजे विक्रम वेदा है मेरी तमल फिल्म जिसको लोगों ने हिंदी में डब करके सुना था उसको वो करने की जरूवत नहीं अगर हमने विक्रम वेदा को हर एक भाशा में डब कि हाजी मैं आपको नमस्ते आज आप हमारे सब के वीच हो सो रॉकेटरी को लोगों ने बहुत प्यार दिया है इसलिए अब तक एठेटर में है आज वेल आज यह भी पूछना चाहूंगी कि आपके सोशल मीडिया पर मने देखा जैसे आपने कहा था यह वर्ल वाइड है सो नियुवर्प में टाइम स्क्वेर में हमने देखा किस तरीके से लोग बहुत एक्साइटेड थे और जिस तरीके से क्राउड हम मोसली लाइक इंडियन बॉल वॉलीवड फिलम्स को हम इतना नहीं देखते है आउटसाइड कंट्रीज में लेकिन इस फिलम को बहुत प्य कर दिया इन ओल कंट्री कि लोग बॉलीवड सुन देखना चाहते हैं और रॉकेट्री को जो प्यार मिला उसका तो मैं मतलब मैं तहे दिल से शकुरिया अदा करना चाहता हूं क्योंकि पता नहीं कैसे रियाक्शन मैंने कभी देखे नहीं कोई भी फिलम के लिए मैंने नही पर इसके लिए जो मैं रियाक्शन देख रहा हूं मतलब लोग तो तहे दिल से कह रहे हैं कि सुरी नंभी सर और थैंक्यू मादवन तो ये बात हर जगा मुझे सुनने को मिल रहा है तो अच्छा लग रहा है इसी वज़े समने पिच्चर बनाई थी आज आप ये आप के ल है आप के लिए भी टारब कर आवी करति इस फिर्फा ये घलकर फिर्य आप लिए कहीं हम आपको आज डिखाना जाहरे है तो अच्छे कहते हैं तो एख में पर लोग तो इस उब्देम हैं ग्लिंस त्रूर द्रेलर कृव माद विक्रांत रोन देलर हैं और आप के टीर आप झाल झाल